जय हिंद साथियों, मेरा नाम रतन सिंह है और आज जो मैं आपको चीज़ दिखा रहा हूँ वो है अखरोट चांडलर। दोस्तों, मैंने अपने एक मित्र हैं मेरे गिन्नू जोगी ठाकुर जी हैं, ये नर्सरी वाले ही हैं। इनको मैंने 10 प्लांट दिए थे पिछले साल और ये प्लांट दिया था एक हज़ार का एक प्लांट था और ये टर्की से इंपोर्ट है, आपको मैं बताता हूँ। और दोस्तों इसके ग्रोथ भी अभी बताता हूँ। और जो मेरे यूट्यूब पर नए मित्र हैं तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएँ ताकि जो नेक्स्ट वीडियो है वो आप तक पहुँचे। दोस्तों आजकल थोड़ा सा लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं तो जिसकी वजह से कोई ख़ास व्यूज़ नहीं आ रहे हैं, तो प्लीज़ मेरी मेहनत को थोड़ा सा यार मेहनत के लिए थोड़ा सा लाइक और कमेंट वगैरह शेयर वगैरह अपना थोड़ा सा किया करो, ताकि क्योंकि मेरा जो देखो दोस्तों मैं एक बात कहता हूँ, बहुत सारी चीज़ें हैं जो मेरे पास नहीं है। मैं अपने दोस्त यार दोस्तों से, और ऐसा नहीं है मेरे पास अच्छे अच्छे ऐसे हैं जो डॉक्टर हैं और ऐसे किसान हैं जिनसे मैं नर्सरी लेता हूँ और सब के सब रजिस्टर्ड नर्सरी वाले हैं। उसमें प्रेम मंगला बाग है जिनका इम्पोर्टेड का जितना भी काम है वो उनका है, और उसके बाद दूसरे मेरे डॉक्टर जयंत जी हैं जिनसे मैं प्लांट उठाता हूँ। तो दूसरा मैं आपको आज जो बता रहा था वो चांडलर के बारे में बता रहा हूँ। मैं आपको बताऊँ, मैं इस वक्त जिस प्लांट के पास खड़ा हूँ ये आप देख सकते हो, ये मेरे हाइट का है, यानी साढ़े पाँच फुट का है। और ये आप देख सकते हैं, क्योंकि आप ऐसा ना लगे कि आपको कि मैं गलत चीज़ दिखा रहा हूँ आपको। ये आप देख सकते हैं, ये ग्रोथ है। अब लोग बोलते हैं जी ग्रोथ नहीं है इसमें, अरे भाई मेहनत करनी पड़ेगी, मेहनत नहीं करेंगे तो कहाँ से होगा। आप जब मेहनत ही नहीं करेंगे तो आप बोलेंगे जी कि मेरे पास तो उस पौधे की लंबाई नहीं हो रही है। और जो ये हो रहा है ये चार हज़ार फीट के आसपास की ग्रोथ है। चार हज़ार फीट में ये अखरोट लगाया हुआ चांडलर। मैं आपको इसके बारे में पूरा बताता हूँ। ये आप देख सकते हैं, ये है हमारे जोगी ठाकुर जी जिन्होंने इसको लगाया था और इसे मैंने दस प्लांट दिए थे, एक हज़ार का एक प्लांट दिया था पिछले साल। तो और ये इन्होंने इतनी मेहनत की है, इसे इस किनारे पर लगाया हुआ है। और ये दोस्तों इसमें कोई ऐसा नहीं है कि आपको टैग गलत लगाया हुआ है या कुछ। और इसमें मैंने दस प्लांट दिए थे नए, ये ब्रा ये, और ये है जुगलन रजिया चांडलर, ये ग्राफ्ट हुआ है 2022 में। ये यहाँ था, ये जब मैंने पौधा दिया था इनको यहाँ तक ज़मीन से ये ये साइज का दिया और ये लिया ना, मान गए, क्या बात है। और इसके साथ इन्होंने जापानी भी लगाई है। ये यहाँ देखो दोस्तों, ये ट्रिपल वन पर क्या पेड़ बना दिया, क्या शानदार। और 25 फुट की ग्रोथ ले ली है, 25 फुट की ग्रोथ। ट्रैक्टर के बारे में बताएँगे। पाँच फुट का पौधा और यहाँ से ग्रोथ, ये कटिंग है इसकी, ये कटिंग है और यहाँ से बाद इन्होंने ये ग्रोथ ली है। और इस साल ये इससे साइन बोर्ड। और दोस्तों सबसे अच्छी बात, आने वाले टाइम में ये खुद ग्राफ्ट करेंगे, क्योंकि इन्होंने नर्सरी भी दी हुई अखरोट की, मैं उसको भी बता देता हूँ। और इन्होंने उसका, उस पर भी ये काम कर रहे हैं, अखरोट पर भी। दोस्तों ये है अखरोट लगाया उन्होंने, और ये दाना है इसका, जिस दाने को इन्होंने भेजा हुआ है ये। और एक हज़ार अखरोट लगाया हुआ है इन्होंने। और इस पर आने वाले टाइम में ये जुलाई अगस्त में इसे, जुलाई अगस्त सितंबर में इसे चिप बर्ड करेंगे। ये चिप करने का फ़ायदा ये होगा कि इनके पास बहुत ज़्यादा साइन बोर्ड तैयार होगी और ये काम करेंगे इस पर। ये है जापानी का पेड़ जो उखाड़ रहे हैं। और दोस्तों आप भी ऐसे ही काम कर सकते हैं। अभी जो हम प्लांट दे रहे हैं वो इस साल भी दे रहे हैं, टर्की का इम्पोर्ट प्लांट। इस साल भी मेरे पास टर्की का ही पौधा है। मेहनत आपको करनी है दोस्तों, अगर मेहनत आप करेंगे तभी आपका पौधा ग्रोथ लाएगा। और इस भाई साहब ने तो ऐसी जगह लगाया जहाँ की उम्मीद भी नहीं कर सकते हम कि ऐसा भी हो सकता कि बिल्कुल ये देखो नीचे किनारा है और ऊपर है, यानी दस फुट के बीचों बीच खेत में खोद करके वहाँ भी इन्होंने बहुत अच्छी ग्रोथ ले ली है। धन्यवाद। ये देखो दोस्तों ग्रोथ, मैं खुद हैरान हूँ क्योंकि इन्होंने करके दिखाया चांडलर पर। तो जब ये कर सकते हैं तो हम क्यों नहीं। ये। और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो मेरी पसंद आती है तो प्लीज़ इसे शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों के साथ, और इसे यूट्यूब पर अपने कमेंट ज़रूर करें मेरे इस यूट्यूब पर, और मुझे फॉलो करें मेरे पेज पर। आप मेरे पेज पर मुझे फॉलो भी कर सकते हैं। मेरा जो पेज है यू फेसबुक पर वो Jai Kisan HP करके है, रतन सिंह। आप उसे मुझे वहाँ भी फॉलो कर सकते हैं और मेरे यूट्यूब पर भी। धन्यवाद।